हेलो फ्रेंड वेलकम टू क्रैकट मैं हूँ आरवी और मैं आपको रीजिनिंग में आज बहुती बेसिक चैप्टर बर्ण मौला यानि अलफा वेट्स पढ़ाऊंगा ठीक है तो आईए देखते हैं उसको तो अलफा वेट्स में आप सभी को पता होगा कि अग्रेजी बर्ण मौला में टोटल 26 अच्छर होते हैं और स्वर्ण यानि वोवेल वो कितने होते हैं पांच होते हैं अग्रेजी बर्ण मौला में कौन होँ से A, E, I, O और U येस A, E, I, O, U श्वर है U है ये और बाकी जो होते हैं वो बेंजन होते हैं इतना तो पता ही होगा सबको ठीक है अब इसमें क्या होता है कि और कोचिंग वाले ये आपको याद करने को देते हैं जैसे बुक्स में भी दिया है A और Z को A, Z कहते हैं या इनकी सीरीज याद करने को देते हैं A का एक होता है B का 2, C का 3 इस तरह 26 लेटर्स होते हैं 26 लेटर्स के अंग आपको याद करने होते हैं बाकी कोचिंग का ये बदाते हैं आपको या चैनल वाले की इनको याद कर लें लेकर हम आपको फ़ला देते हैं कि इनको याद ना करें अगर याद करोगे तो पेपर में नर्वस ने इसके वाज़े से भूल जाओगे तो आपको याद नहीं करने हैं यह सब आपको क्या करना है सबसे पहले पेपर में जाएंगे और वहां रफ सीड मिलती है तो आप एवी सीडी लिख दींगे उसमें पूरी ठीक है ऐसे लिखिएगा कि ये एक लाइन में ऊपर छोटी सी जगह में आ जाएंगे सब चीज क्यूंकि आपको एक ही सीड मिलती है उसी में सब पूरा सॉल्व करना होता है ठीक है पेपर में सबसे पहले ये लिख देंगे अब उसके बाद ये क्यों लिख वाते हैं क्यूंकि इसमें देखी इससे अल्फा वेट्स अकेले नहीं सॉल्व होगा आपकी कोडिंग डिकोडिंग सॉल्व होगी और आपके जो सीरीज होती है एबी सीडी वाली वो भी इससे आपकी तीन-चार कोशन सॉल्व होंगे तो वह तीन-चार कोशन गलत नहीं होने चाहिए तो आप यह लिख लेंगे याद नहीं करेंगे याद वहाँ पर भूल जाएगा सब कुछ ठीक है अब आँगे चलते हैं अब है आपका अब प्रस्ट स्टेप अंग्रेजी वर्ण माला में प्रस्ट स्टैप इसको हिंदी में कहते हैं आपका पूर्वा धर्वर्ट पस्ट्यप क्या होता है ओ फास्ट स्ट्यप और सेगैंड श्ट्यप दो चीज होती है तो एक से लेको त्य wash तक यानि A से लेके कहां तक M तक कि आपका फर्स स्टेप कराता है इसको हिंदी में कहते हैं आप पूर्वा धर ठीक है और इसको कहते हैं उत्तरा धर सेकेंड श्टेप यह कहां से होता है यह N से लेके Z तक फर्स स्टेप सेकेंड श्टेप ठीक है यानि एक A से लेके M तक और N से लेके आपका Z तक फर्स और सेकेंड ठीक है यह तक समझ में आया अब आंके चलते हैं तो गढड़ना के नियम अब हम इसको कांट कैसे गरते हैं यह देखें पहले जैसे आपको दिया है की बाय से सात उसके दाएं आटमा चरश हर कौन सा होगा तो इन सब को count कैसे करते हैं जैसे आपको दिया है पहले पहले दिया है आपको बाया फिर दिया है आपको बाया तो कौन सा चिन आएगा माइनस अभी इसका युज़़ बताइग ठीक है अगर आपको दिया है दाया और फिर दिया है दाया तो ये भी माइनस अब अगर आपको दिया है बाया प्लस दाया तो ये आपका हो जाएगा प्लस आपको दिया है दाया प्लस बाया ये भी आपका हो जाएगा प्लस यानि इसका कहने का मतलब है अगर same direction है दोनों की तो आपका chin negative आता है देखें दोनों की same direction है तो chin negative अगर दोनों की direction change है तो आपका जो symbol chin आएगा आपका plus का आएगा positive रहेगा ठीक है इसका huge कैसे करते हैं और हाँ एक चीज और जिससे शुरुआत होती है जो पहले बोलता है जैसे buy से 7 में चर्क के दाएं आठ हुआ तो buy पहले बोला है न तो जो आप count करेंगे buy से ही करेंगे और buy है कौन से direction होती ABCD में यह आपकी buy direction है अगर आप ABCD से चलेंगे तो आपकी सबहाएं डायं से चलेंग और अगर आप जेट से चलेंगे लिए अजय और डायं से चलेंगे डायं से चलेंगे डायं से ब्राइं पनाले और केल्कुलेशन कैसे करते हैं यह चल गयां आपको अब आते हैं कोhsomething में कैसे sól naszychysł सबसे इजी तरीके से तो पहला कोश्चन लिख ले आपकी स्क्रीन पर है पहला कोश्चन हूने आपको 22 के बाइश साथमा होगा तो आपका बाया और बाया बोला यानि बाइश से 22 के बाइश साथमा हमने आपको कैलकुलेशन रूल जो बताया था उसमें क्या था अगर दोनोट बाइश बाइश है तो क्या होता है चिन माइनस यानि जो आपका 22 के बाइश साथमा पोच रहा था इन दौनों के बीच में माइनस आ जाएगा 22 माइनस सेवन कितना बचेगा पंद्रह और कौन सा बचेगा जो आपका पहला होता है यानि पहला कौन सा था बाया तो यानि आप बाइश से पंद्र बाइसे कौनि से direction होती है से तो अगर आप देँसी कउन सा है आपका ओ अगर अबोल ऑन पर सीधे सीधे उसपे ही जाएंगे ठीक है तो बाइसे पन्द्रमा चुंछा को तो यही आप Kunstai अग coup लेगे देड कोशन में दाएं से साथवें दाएं से साथवें के बाएं पांचमा होगा देखें आप इस पर पहले बोल दिया है दाएं फिर बोल दिया है बाएं एक दाएं एक बाएं तो क्या हो गया पॉश्टिप चिन आया यानि पहले कौन सा था आपका साथ में प्लस फाइफ साथ में के बाएं 7 plus 5 7 plus 5 हो गया डौनों अलग अलग थे इस बज़े से प्लस आया ठीक है 75 कितना हो जाएगा आपका 12 और कहां से काउंट होगा जो आपका पहले दिया होता है पहला कौन सा दिया है दाएं तो यह आपका बार्मा कौन सा होगा दाएं दाएं से बार्मा अच्छा अरकाउंट कर लिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा वही आ रहा है ठीक है अगले कोशन में चलते हैं अगला कोशन है आपका इस्क्रीन पर दी हुई संक्रा में बाएं से तीसरा अच्छर के दाएं दसमें अच्छर के बाएं सातमा अच्छर होगा अब इसमें देखिए तीन चीज़ पहले बोला है बाएं फिर उसके दाएं फिर उसके बाएं पहले था आपका बाएं, फिर दाएं, फिर बाएं, अब तो अभी तक सिर्फ यह पता है, दो कैसे solve गरते हैं, अब यह तीसरा कैसे solve होगा, यह देखिए, तो इन दोनों में आप लगा सकते हैं पहले, बाएं प्लस दाएं दिया है, कौन से चिन आएगा, positive, यानि पहले कितन बोला था, आपसे question में कह रहा था, बाएं से तीसरे अच्छर के दाएं दस होगा, तो इन दोनों के लिए क्लिए क्या हो जाएगा, तीन प्लस दस, यानि तेरा, और तेरा कौन सा, बाएं वाला, पहला बाएं है ना आपका, तो यह बाएं, ठीक है, अब क्या होगा, अब इन दोनों में लग जाएगा, बाएं हैं और बाएं हैं, यानि चिन कौन सा आएगा, निगेटिव का, यानि तेरा और कितना दिया है, दस, नहीं, तेरा और साथ, तो तेरा में आपका साथ खड़ जाएगा, कितना आएगा, छे, और कौन सा आएगा, पहले कौन सा था, बा आए ही आएगा ठीक है यानि 6 बाएं चलेगा आपको कितने भी देदे तीन देदे चार देदे पांच देदे आपको सीरीज से चलना है पहले दो के साथ फिर जो आएगा उसके इसके साथ फिर जो आएगा उसके अगले के साथ फिर अगले के साथ चलेंगे आप सीरीज से ही तो च्छाय आपके कांस चलना है बाएं से बाएं से चटमा अच्छर कौन सा है यह देखिए है तो आपका अंसर क्या जाएगा एप है सिंपल ठीक है अगले कोशन में चलें अगला कोशन आपकी स्क्रीन पर है अगला कोशन है अगर स्ट्प को उल्टे क्रम में लिखा जाए तो बाएं से आठ्में अच्छर के दाएं नौमा अच्छर कौन सा होगा इसमें आपको पहली चीज़ बोल दिए पस्ट्प को क्या किया जाएं उल्टे क्रम में अपलब कैसे जहां अब शुरुआत आपकी M से होगी ठीक है अगर आप ऐसे लिख लें A B C D E F G H I J K L M ठीक है उल्टे करम में हो गया M से शुरुआत होई आपकी और A पर आके खत्ना मुए पर स्टेप की और बाखी चो था N से वो तो बैसे कर वैसे रहेगा ठीक है यह हो गया बन गया अपना आप कुश्चन में आते हैं क्या कह रहा था कि माय से आठ में अच्छर के दाएं नौमा फिर एक बाय हैं और एक दाएं हैं क्या होगा चिन प्लस का होगा आपका 8, 9, कितना हो जाएगा, 8, 9, 17 हो जाएगा, और कहां से चलेंगे आप, पहला कौन सा बोला था, पहला बाए बोला था, तो यानि आप बाए से कितना चलेंगे, 17, बाए मतलब यहां से, अच्छा आपको पता है कि ए तक तो 13 है, 4 और कलने, 13, 14, 15, 16, 17, क्यों, क्यों है आंसर, समझ में आया, बहुत ज़्यादा सिंपिल है, बर्ड माला, अगली चीज, अगला कोशन आपका, स्क्रीन पे, यदि, बाए से सुरू करते हुए, संक्ला के प्रतेक पांचमे अच्छर को, बिलुक्त कर दिया जाए, यानि समाप्त कर दिया जाए, तो दाहिने से, सत्रमे अच्छर के, दाहिने आठमें अच्छर कौन सा होगा, अगर कह रहा है कि अगर आप बाए से चलें, यानि ए से चलें, बाए से चलें, और हर पांचमा अच्छर गायब कर दें, यानि काउंट ना करें उसको, तो फिर आंगी कंडिशन निकालें, यह यह करना है, ठीक है, तो आपको पता है हर पांच अच्छर, हमने सबसे पहले था इजो टी का 5 10 15 20 25 ठीक है इन्हीं को गायब करतें इगायब हो गया आपका जे गायब हो गया ओगायब हो गया वाइव हो गया आप आँगे कंडिशन देख ले कंडिशन कहा रहा था कि आपका दाहिने से सत्र में अच्छर के दाहिने दौनों सेम डाहिन है दाहिना दाहिना तो सत्रा में से क्या हो जाएगा आपका आठ घड़ गाएगा दौनों सेम डाहिन में चिन माइनस का आता है सत्रा में से जब आठ जाएगा तो आपका नो बचेगा और किस direction से आपका पहले बोला था दाइना तो दाइने से 9 यानि पीछे से 9 count कर ले 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 कौन सा आ रहा है? P तो P आपका answer समझ में आया? बाकी question लगाएं आप इस तरह के ही होंगे आपको loose end खरीद लें बरवर listening वो आपको हर एक exam में हर एक exam के लिए अच्छी book है loose end ठीक है? अब आते हैं type 2 पर तो अब है आपका type 2 पहला question करते है type 2 में WT जिस प्रकार WT जिस प्रकार QN से संबंदित है QN से संबंदित है उसी प्रकार FC है dot dot FC संबंदित है किस से तो इनको कैसे करेंगे? देखें इनमें क्या करते है इनके भी code लिख देते हैं जो code है serial number मतलब इनके भी code लिख दे W का कितना होता है? इनको पहले तो नीचे लिख लीजे W QN W का कितना है? देख लें इसमें कहा है W? 23 Q का कितना है? Q का है 17 N का कितना है? N का है 14 ठीक है इनके सीधे सीधे सीरीज लिए अब देखें आप 23 से 17 हो रहा है 20 से 14 हो रहा है कितना हो रहा है माइनस का 6 ठीक है माइनस का 6 डॉनों में माइनस माइनस के ठीक हो रहा है तो इसी तरह इसको बना लें ऐप t Gue up का कितना है आप का चाहें कि सी का कितना है तीन है कि और चाहिए अगर उपर से नीचे आ रहा रहेता हो अब क्या हो जाएका जुड़ जाएगा पिलशा इसमें पिलश्च जुड़ जाएगा कि दीकता तो आपका पहले से 6 था, 6 और जुड़ गया, तो कितना हो गया, 12, और 6 पहले से 3 था, 6 और जुड़ गया, कितना हो गया, 9, यानि 12 नमबर में कौन सा है आपका, देखें 12 नमबर में है आपका L, और 9 में नमबर पे है आपका I, तो आपका क्या अंसर हो गया, L और I, आप बैसे भी रहा है जुड़ रहा है गुड़ा हो रहा है कम हो रहा है यह सब आप निकाल सकते हैं ठीक है समझ में आ गया अगला कोशन करें आपकी स्क्रीन पर है MP का संबंद जिस प्रकार के एन से है MP का संबंद के एन से है उसी प्रकार डी जी का संबंद होगा निकालने इसको फिर से इसकी नंबरिंग करते हैं MP की कितनी है MP है 13 और P की कितनी है 16 के की कितनी है के देखें 11 और N के कितनी है 14 होगा कितना कम हो रहा है माइनस का दो इसमें भी माइनस का दो ठीक है इधर कर दें डी की कितनी है चार और जी कितनी है 7 तो जब 4 में माइनस 2 होगा और 7 में माइनस 2 होगा कितना बचेगा 4 में 2 जाएगा 2 बचेगा और 7 में 2 जाएगा तो 5 बचेगा तो 2 नंबर पे कौन सा आता है देखें दो नंबर पे B है आपका और 5 नंबर पे कौन सा आता है 5 नंबर पे आपका E यानि B और E आंसर है आपके अगर आप नंबरिंग करते हैं तो देखें कितना ज़्यादा सिंपिल है नंबरिंग करते हैं उसकी तो बहुत ज़्यादा सिंपिल है कुछ करना ही नहीं है जैसे numbering किये आपने बैसे ही निकाल लेंगे समाझ में आ गया होगा अगले question में चलते हैं अगला question आपकी screen पे है अगला question है we comma sg comma pj comma ln n इसके बाद क्या आएगा series में भी आ सकते हैं यह ठीक है तो series में भी क्या करेंगे आप सबसे पहले numbering कर देंगे आपको सीधे सीधे numbering करनी हो यह तो यह भी CD आपके paper seat में होनी चाहिए यानि जो rough seat होती है उसमें हमेशा होनी चाहिए ठीक है डबलू का कितना है देखें 23 है ए का कितना है पांच है एस का कितना है 19 है जी का कितना है साथ है पी का कितना है 16 है जे का कितना है 10 है एल का कितना है एल का है आपका 12 एंड का कितना है 14 ठीक है यह स्रीच कर दी अब देखो आप साब साब दिखाई दे रहोगा पांच, दो साथ दस, चौदा यानि ये फिर ये, फिर ये बाद बाद वाले क्या हो रहे हैं? पहले प्लस दो फिर प्लस साथ तीन दस फिर प्लस फोर तो अगला क्या होगा? प्लस का 5 हो जाएगा यानि चौदा प्लस 5 उन्निस उन्निस नमबर में कौन सा आता है? उन्निस नमबर में आपका S आता है तो यहाँ आपका S होगा अब इसमें देखें डबलू 23 और 19, कितना घट रहा है? माइनस का 4, ठीक है? 19 से 16 हो रहा है फिर क्या हो रहा है? माइनस का 3 फिर 16 से 12 हो रहा है यानि माइनस कितना? 4 तो आप क्या होगा? पहले माइनस 4, माइनस 3, माइनस 4, फिर माइनस 3 यानि 12 में 3 जाएगे कितना बचेगा? 9 बचेगा 9 में नमबर में कौन सा आता है आपका? आई यानि आपका क्या है आइ आइस सीरीज में आएगा ठीक तो आप समझ गए होंगे इंको कैसे करते हैं चाय सेरीज में दिये हों चाय उस तरह में दिये हों आपको सबसे पहले नंबरिंग करनी और यही प् Rock कोटिंग recording में भी करना है आपको बस यह याद रखना है कि ABCD आपको सबसे पहले लिख देनी है जाके ABCD आपने लिख ली तो उससे आप चार-पांच questions solve कर लेंगे याद नहीं करना कुछ भी हम याद करने हों कि देते हैं कुछ भी कि आप याद करें ठीक है आपको हम concept पताते हैं कैसे solve करने हैं basic concept और उसी से आप कर ले जाएंगे अच्छा मेरे कौउशन का अंसर देजिए आप एक लड़की है जिसकी उम्र 10 साल है और उसका नाम दाशु है उसका नाम दाशु है और उम्र 10 साल है उसने एक बॉल को किक मारा लात मारी तो वो बॉल 10 फुट दूर गई और उसके पास अपने आप बापस आगई कैसे आंसर दीजे इसका